सुनाए BCA करने के लिए चंडिगर्ड उनिवर्सटी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है क्या सच में ऐसा है? अगर ऐसा है तो चंडिगर्ड उनिवर्सटी से BCA करने का क्या एड्मिशन प्रॉसेस है? क्या वहां की fees है? कैसी वहां की पढ़ाई है? और सबसे important कैसी वहां की placements है? कैसी कैसी companies वहां पर आती है? कितना salary package offer करती है? average package कितना जाता है? और highest salary package कितना जाता है? तो पिछले दिनों आप सभी students के बहुत ज़ादा questions आए चंडिगर्ड उनिवर्सटी को लेके तो मैंने सुचा क्यों ना CU पे एक detail वीडियो बनाया जाए आप सभी की information के लिए So hello everyone, मेरा नाम है रोहित, मैं हूँ एक computer science engineer, मुझे 10 से जादा सालों का experience software companies में काम करने का, तो आप सभी मुझे अपना एक super senior समझ सकते हैं तो अगर आप चैनल पर नए हो, तो BCA Funds by Sunstone को ज़रू सब्सक्राइब कर ले और अगर आपको आगे वीडियो पसंद आता है, तो इससे like और share करना बिलकुल न भोले तो बिना किसी देरी के start करते हैं आज का ये वीडियो तो सबसे पहली बात, जी हाँ, चंडिगर उनिवर्स्टी पंजाब से BCA करने का एक बहुत अच्छा option है क्योंकि यहाँ का जो infrastructure है, यहाँ की जो faculty है, यहाँ पर जो course related programs है, वो काफी ज़दा advanced और अच्छे हैं as compared to other colleges, पंजाब में, मोहाली में, धाइसो एकर में फैला हुआ, चंडिगर उनिवर्स्टी का बहुत बड़ा campus है जहाँ पर यह offer करते हैं बहुत सारे post graduate और undergraduate courses, जिसमें से BCA है, जिसकी आज हम detail में बात करने वाले हैं यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूँ कि चंडिगर उनिवर्सटी, UGC approved, AICT approved, NAC A plus grade का college है और यहाँ पर मैं आप सभी को यह भी बता देता हूँ कि NIRF ranking जो 2022 के हिसाब से है, वो CU की 29th है, यानि कि यह 29th best universities of India में से एक है अब आते हैं चंडिगर उनिवर्सटी से BCA करने के topic पे, तो यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि चंडिगर उनिवर्सटी, उन कुछ universities में से एक है, जहाँ पर आप regular BCA के साथ, online BCA या फिर distance BCA भी कर सकते हैं तो यह एक बहुत ही अच्छा option है, क्योंकि इसकी वज़े से ऐसा possible हो पाता है कि आप में से जो लोग पंजाब के आसपास के हैं, वो वहाँ से regular BCA कर सकते हैं, और जो लोग पंजाब से दूर हैं और चंडिगर उनिवर्सटी से BCA करना चाते हैं, तो वो यहाँ से online या फि BCA कर सकते हैं, अब जिन वियोर्स को यह नहीं पता है कि regular BCA और online BCA में क्या फरक है, तो हाली में हमने एक सपे एक detailed वीडियो बनाया है, जिसे आप सभी उपर eye button पे click करके check कर सकते हैं, तो आईए अब जानते हैं कि चंडिगर उनिवर्सटी से regular BCA करने का क्या admission process है, और आपको देना होगा CU का entrance exam, जिसे कहा जाता है CU CET, यानि कि चंडिगर उनिवर्सटी common entrance test, यह एक online test होता है, इसके merit के basis पे फिर यहाँ पे regular BCA के लिए admissions होते हैं, online BCA के अगर हम बात करें, तो वो करवाता है Institute of Distance Education and Learning in affiliation with चंडिगर उनिवर्सटी, जो कि कहा जाता है CU IDOL, यहाँ पे अगर हम online BCA के eligibility criteria की बात करें, तो आपने 12th किसी recognized board से किया होना चाहिए, with minimum 50% marks, यहाँ पे आपको कोई entrance test नहीं देना होता है, इस चीज़ का ध्यान रखें, और इन दोनों BCA के admission process में, आपको CU की official website पे जाना होता है, वहाँ पे register करना होता है, application form को भरना होता ह fees पेकर नहीं होती है, और फिर आप application form submit कर सकते हैं, और आप admission के लिए eligible हो जाते हैं, अब बात करते हैं कि CU से BCA करने का fee structure कैसा है, तो यहाँ पे मैं अब सभी को बता दूँ कि CU से regular BCA और online BCA के fee structure में काफे ज़्यादा फरक है, regular BCA के अगर हम बात करें, तो per semester tuition fees 60,000 रुप के करीब परता है, यहीं अगर हम online BCA की बात करें, तो वो काफे nominal है, वो पूरे 3-year course का 73,000 रुपीज है, यानि कि per semester यह आपको केवल 12,000 रुपे के करीब परता है, तो यहाँ पे यह ज़रूर है कि जो regular BCA चंडिगड़ उनिवस्टी से काफे ज़्यादा महेंगी है, लेक बहुत ही अच्छा tie-up है, बहुत सारी companies के साथ, यहाँ पे hundreds of companies आती है, इसमें से top recruiters हैं, जैसे Amazon, Google, Facebook, IBM, और specifically BCA graduates के लिए companies आती हैं, जैसे Infosys, TCS, Tech Mahindra, Capgemin, Wipro, और यहाँ पे हर साल 60-70% BCA graduates place होते हैं, इसमें से highest package जो जाता है, वो करीब 8-10 लाग रुपे तक जाता ह बहुत हैं, जो कि यहाँ के different scholarship programs, अगर आपके 12th में 90% से उपर के marks आए हैं, तो यहाँ पे आपको tuition fees में 50% relaxation मिल सकती है, अगर आप Chandigarh University के common interest test में अच्छा score करते हैं, तो आपको 10-100% तक की tuition fees में माफी मिल सकती है, और इसके इलावा यहाँ पे और भी बहुत सा scholarship programs हैं, COVID Warrior Scholarship, जो कि आपको financially help करते हैं, आपके tuition fees को देने में, तो अगर आप CU में admission लेने के बारे में सोच रहे हैं, तो ज़रूर इन scholarship programs को चेक करें, तो इस सभी discussion से मेरे यह conclusion निकलता है, कि पढ़ाई हो, facilities हो, placement हो, scholarship हो, CU एक बहुत यच्छ option है, BCA करने के लिए, हाँ यह बात ज शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें, अगर आपके कुछ doubts हैं, तो जुरूर हमें बताएं comment section में, so thanks for watching our video, हम जल लेके आएंगे BCA पे एक और ऐसा ही doubt leading video, till then stay tuned, stay safe and believe in you.